तो कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो के अंदर। गाइस, आज के वीडियो के अंदर हम लोग समझेंगे monomer. इसके पहले के वीडियो लेक्चर में हमने ये समझा था क्या होता है होमोपॉलीमर। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो यहाँ पे कोने में आई बटन में आप क्लिक करके वो वाला वीडियो देख सकते हैं। आइए मिल बांट के समझते हैं monomer का मतलब क्या होता है। यहाँ पे अगर मैं आपको monomer के बारे में एक्सप्लेन करूँ तो monomer का मतलब होता है कि ये बहुत सारे छोटे-छोटे कंपाउंड होते हैं जिनके मिलने से हमारा जो polymer होता है वो तैयार होता है। जैसा कि मैंने आपको ट्रेन का एग्जांपल दिया था, हमारे पास अगर एक बड़ी ट्रेन खड़ी है तो वो ट्रेन बनी है छोटे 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 अपने कंपार्टमेंट से। ऐसे छोटे छोटे जो स्ट्रक्चर्स होते हैं इनके मिलन से हमारा जो monomer होता है वो तैयार होता है। देखो एक बात याद रखो, monomer और होमोपॉलीमर में यही डिफरेंस होता है। monomer बना होता है छोटे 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 मॉलिक्यूल से, लेकिन इसमें ये क्राइटेरिया नहीं है कि वो सारे छोटे छोटे मॉलिक्यूल एक जैसे होने चाहिए, वो अगर अलग अलग हुए तो भी चलेगा। लेकिन वहीं पे अगर हम होमोपॉलीमर के बारे में बात करते हैं तो होमोपॉलीमर के अंदर वो सारे monomer एक जैसे ही होने चाहिए। यहाँ पे अगर मैं एग्जांपल के बारे में डिस्कस करूँ आपसे तो विनाइल क्लोराइड जो होता है, विनाइल क्लोराइड हमारे पास एक कंपाउंड होता है। अगर मैं विनाइल क्लोराइड को एक के बाद एक के बाद एक के बाद अरेंज करूँ तो यहाँ पे विनाइल क्लोराइड को अरेंज कर करके कर करके मैं पॉलीविनाइल क्लोराइड बना सकता हूँ, जो कि पीवीसी होता है। जैसे हमारी प्लास्टिक की पाइप हो गई या कोई भी चीज़ प्लास्टिक की जो होती है उसको बनाने के लिए हम लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। आ, साथ ही साथ में अगर मैं आपको ह्यूमन बॉडी के बारे में बात करूँ तो हमारे बॉडी के अंदर होता है स्टार्च। ये जो स्टार्च होता है ये होता है polymer जो बना होता है बहुत सारे ग्लूकोज के मॉलिक्यूल के मिलने से। मतलब ग्लूकोज क्या होता है? ग्लूकोज होता है monomer. छोटे छोटे ग्लूकोज के मॉलिक्यूल आपस में कंबाइन होते हैं और उनके कॉम्बिनेशन से एक बड़ा स्टार्च जो होता है वो तैयार होता है। लैमिनारिन एंड ग्लूकेन्स जो होता है, ये सब चीज़ें जो होती हैं वो तैयार होती हैं हमारे एक ग्लूकोज के monomer से। यहाँ पे एक और बात आपको जाननी चाहिए, आप लोग अपने घरों में जो सामान लेके आने के लिए जो प्लास्टिक की थैली यूज़ करते हो, झिल्ली जिसे हम बोलते हैं, पिछवी जो आप लोग यूज़ करते हो, वो उसे बोलते हैं पॉलीथीन। तो ये पॉलीथीन बनता किससे है? ये पॉलीथीन बनता है इथीन के छोटे छोटे मॉलिक्यूल से। अगर आपको जानना है कि ये जो पॉलीथीन होता है वो बना कैसे है, तो उसके लिए आप यहाँ देखिए हमारे पास इथीन का एक कंपाउंड है, उसके बाद उसमें प्लस हुआ है दूसरा इथीन का कंपाउंड, उसके बाद यहाँ पे तीसरा इथीन का कंपाउंड प्लस हुआ। ये जो छोटे छोटे monomer होते हैं जब ये कंबाइन होकर एक polymer बनाते हैं उस रिएक्शन को हम कहते हैं पॉलीमराइजेशन रिएक्शन। तो ये सारे के सारे इथीन के मॉलिक्यूल एक दूसरे से कंबाइन होंगे कौन से रिएक्शन के अंदर? पॉलीमराइजेशन रिएक्शन के अंदर, और उसके बाद जाके ये बनाएंगे पॉलीइथीन। यहाँ देखिए सबका जो डबल बॉन्ड था वो टूट गया और सब क्या बन गए, यहाँ पे सिंगल कंपाउंड बन गए। और अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे यहाँ पे एन लिखा हुआ है, या इसके एंड में यहाँ पे एन लिखा हुआ है। ये एन का मतलब क्या होता है? एन का मतलब होता है N number of repeating structure हो सकते हैं, इनका कोई लिमिट नहीं है, ये बहुत बड़े भी हो सकते हैं, पता नहीं कितने बड़े हो सकते हैं। तो इस तरीके से जो पॉलीथीन होता है वो प्रिपेयर किया जाता है। सो now I hope कि आपको यहाँ पे monomer के बारे में समझ में आ गया है। अगर आपको monomer के बारे में समझ में आ गया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो, और साथ में अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलो जिन लोगों को इस क्वेश्चन के आंसर को समझने में तकलीफ है, परेशानी है और प्रॉब्लम है। And that's it for this lecture. As usual thank you for watching. जय हिंद।